आज हम बनाएंगे बिना आटा गूँथे या फिर बिना मैदे को लाए हुए इतना बढ़िया नाश्ता। जी हाँ, जिसमें कि आपको बिना आटा गूँथने का भी झंझट नहीं और ना ही मैदे को घोलने का। ये इतना बढ़िया सा ब्रेड और आलू से बनने वाला इंस्टेंट नाश्ता की recipe है, जिसे खाकर आप क्या, आपके मेहमान भी बहुत खुश होंगे। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए देख लेते हैं हमने इसको कैसे बना करके तैयार किया है। Hello everyone, welcome back to my channel Zaika Apne Ghar Ke में मैं ज्योति आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पर उबले हुए आलू लिए हैं, तीन से चार मीडियम साइज़ के आलू थे। बढ़िया से मैंने इसको मैश कर लिया था, ठीक है, या फिर आप कद्दूकस भी कर सकते हैं, जैसा आप ठीक समझें। अब इन आलूओं में हम कुछ मसाले डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डाला है, थोड़ी सी कस्तूरी मेथी मैंने डाली है, हल्की सी कुटी हुई लाल मिर्च डाली है यानी कि चिली फ्लेक्स है, थोड़ा सा गरम मसाला है, ज़ीरा पाउडर है, ठीक है। बस ये बेसिक से मसाले हैं जो कि सभी के घर में आसानी से मिल जाते हैं। यहाँ पर मैंने कोई स्पेशल मसाला का यूज़ भी नहीं किया है। मैं वो recipe लाती हूँ जो कि आपके घर में मसाले पहले से ही रखे हों, कोई भी आपको मसाला लाने की बाहर से ज़रूरत ना पड़े। तो सारे मसालों के साथ हमने आलू को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे, कोई भी गुठली वगैरह ना रहे। अगर एक आध गुठली हो तो हाथों से इस तरीके से मैश कर सकते हैं आप। ये देखिए, तो हमारा बढ़िया सा यहाँ पर जो आलू का मिक्सचर है वो तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। अगर हाँ, एक आध मसाला अगर आपके पास ना हो तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अगर एक आध मसाला ना हो तो उसके बिना भी ये recipe बन करके तैयार हो सकती है। जो सेकंड स्टेप हमको करना है वो लेनी है ब्रेड, और ब्रेड को हमको इस तरीके से कट कर लेना है। ये देखिए, इसके साइडों को हटा लेना है और इसको हमको गोल शेप में अपनी ब्रेड को काट लेना है। ये देखिए, आप चाहे तो इसकी शेप को स्क्वायर भी रख सकते हैं। ये देखिए, गोल मैंने इसलिए करी है ताकि ईज़िली से कोई भी कटोरी या ग्लास से आप इसको शेप दे सकते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से बस ग्लास या कटोरी रखिए ब्रेड के ऊपर और ये आसानी से कट हो जाएगा हमारा ब्रेड का स्लाइस। ये देखिए, और जो ब्रेड हमारी बच रही है उसको फेंकिएगा बिल्कुल भी नहीं, जो ये किनारे निकल रहे हैं उसका आप साइड में रखकर ब्रेड क्रम भी बना सकते हैं। ब्रेड हमारे यहाँ पर सारी की सारी कट करके मैंने यहाँ पर ले ली है, आप जो भी शेप देना चाहें दे सकते हैं। चलिए नेक्स्ट स्टेप हम लोग देख लेते हैं हम लोगों को क्या होने वाली है। जो हमने आलू का मिक्सचर रखा था ना, अब सिंपली हमको उसको लेना है और क्या करना है, जो हमने ब्रेड्स काट के रखी थी उसके ऊपर बढ़िया से इसको फैला लेना है। ये देखिए इस तरीके से मैं एक और करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, हल्के हाथों से फैलाइए, ब्रेड टूटनी नहीं चाहिए। ये देखिए, इवनली आलू को इस तरीके से फैलाइए कि ब्रेड हर तरफ से इवनली आलू पे फैल जाए। ये देखिए, इस तरीके से हमको ब्रेड को फैलाना है, ठीक है। अगर आप या तो ऐसे कर सकते हैं या फिर अगर आप और इसको चटपटा बनाना चाहते हैं यानी कि टेस्टी बनाना चाहते हैं तो आप क्या करिएगा, मैं दूसरा स्टेप भी बता रही हूँ आपको। आप क्या कीजिएगा, हल्की सी सॉस इस पर आप लगा सकते हैं। घर में टमाटो केचप या फिर पिज़्ज़ा सॉस हो, है ना, शेज़वान सॉस हो, कोई भी सॉस रखी हो आप उस पर लगाइए और उसके बाद आप यहाँ पर आलू की स्टफिंग को फैलाइए। ये देखिए इस तरीके से लग रही ना कितनी सुंदर सुंदर भी लगेगी और टेस्ट भी इसका बढ़ जाएगा। अब जैसे ही आपको पसंद है या फिर आपको बच्चों को पसंद है, आप इसको बनाइए, या फिर सॉस के साथ या फिर विदाउट सॉस के साथ। अगर रेड सॉस ना हो तो आप यहाँ पर हरी चटनी का भी यूज़ कर सकते हैं। अब बारी आती है आपकी कि आप इसको बनाएंगे कैसे, सॉस के साथ या फिर बिना सॉस के साथ। जैसे भी बनाइएगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने इसको कैसे ट्राई किया है। चलिए इसको अब तलने के लिए हमको एक घोल की आवश्यकता पड़ेगी। तो उस घोल को बनाने के लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर लिया है यहाँ पर आटा। सिंपली जो हम रोटी गूँथते हैं ना, जिससे रोटी हम लोग बनाते हैं, वही आटा है, कोई स्पेशल आटा नहीं है मेरे पास, ठीक है। आटे में मैंने थोड़ा सा नमक, कस्तूरी मेथी और थोड़ी सी हम लोग डालेंगे चिली फ्लेक्स, ताकि जो घोल है हमारा बढ़िया सा चटपटा सा बने, फीका फीका ना लगे, ठीक है। ये घोल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आप ज़रूर से बनाइएगा और पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, तभी आपकी recipe जो है बढ़िया से बन करके तैयार होगी। और अब इस घोल को हम लोग थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके एक घोल बना करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे तो इससे क्या होगा ना, लम्स भी बिल्कुल नहीं पड़ेंगे, ना ही गुठलियाँ पड़ेंगी हमारे घोल में। जब भी घोल बनाएं तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के ही यहाँ पर अपना घोल बना करके तैयार करें। एकदम से सारा पानी डाल देंगे तो क्या होगा ना, गुठलियाँ तो बनेंगी बनेंगी और फिर आपको घोल बनाने में परेशानी होगी। ये देखिए बिना गुठली का लम्प फ्री हमारा घोल बन करके तैयार हो चुका है। अब इसमें हम लोग लास्ट चीज़ डालने वाले हैं, वो है एक से डेढ़ चम्मच सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल जो है दिखने में तो बहुत सुंदर लगेगा ही हमारा नाश्ता, इसका टेस्ट भी जो है बढ़ जाएगा। ये देखिए हो तो डाल सकते हैं, नहीं हो तो कोई बात नहीं, स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन एक बार बना के ज़रूर देखना है। साइड में तेल भी हमारा बढ़िया से गर्म हो चुका है और जो घोल था ना, बढ़िया से इसको मिक्स करके ही आप लें, क्योंकि घोल है पानी पानी ऊपर हो जाता है और जो बैटर है वो हमारा नीचे ना बैठ जाए, इसी इसीलिए हमको घोल को एक बार चला करके और जो हमने नाश्ता बना के रखा था ना ब्रेड और आलू को, इसमें डिप करके बढ़िया सा गर्मा गर्म तेल में इसको हमको डालना है। ये देखिए इस तरीके से एक एक घोल घोल में डुबोइए और गर्मा गर्म तेल में डालते जाइए। है ना कितना क्विक बनने वाला नाश्ता। ना हमको आटा गूँथने की ज़रूरत, ना ही मैदे को घोलने की ज़रूरत। बिना आटा और बिना मैदे के आज हम लोगों ने ये नाश्ता बना करके तैयार किया है। ये फ्राई भी बहुत ही जल्दी हो जाता है, इसलिए जल्दी जल्दी इसको पलटते जाइएगा। हाई फ्लेम पे ही सेकना है, फ्राई करना है। लो फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं करेगा, नहीं तो ये ऑयली हो जाएंगे। और हाँ, जो हमने इसकी में आलू की स्टफिंग भरी है वो भी एकदम गीली नहीं होनी चाहिए, नहीं तो हमारा जो नाश्ता है वो ऑयली हो सकता है। ये देखिए मिनटों में हमारा जो है नाश्ता यहाँ पर फ्राई हो चुका है। कितना सुंदर लग रहा है दिखने में, क्योंकि हमने इसको ब्रेड और आलू से बनाया है और वो भी इतनी जल्दी। जितना ही देखने में सुंदर लग रहा है उससे कहीं ज़्यादा इसको खाने में लगेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। कुरकुरा तो है ही ये। एंड लुक एट this, कितना बढ़िया नाश्ता हमारा बन करके तैयार हुआ है। बाकी मैं फ्राई बाद में करूँगी जब मेरे बच्चे स्कूल से आ जाएंगे। अभी मैंने फ्राई लिए एक ही बैच को यहाँ पर अपना फ्राई करा है। आप इसको हरी चटनी, केचप, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, लेकिन एक बार ट्राई करना तो गाइस ज़रूर बनता है, क्योंकि इतना आसान नाश्ता है जिसे कोई भी बना सकता है। जिसे खाना बनाना नहीं भी आता होगा ना, वो भी इस recipe को बिना बिगड़े, बिना किसी डर के बना सकता है। इसीलिए मैंने आप लोगों के साथ ये recipe शेयर की है ताकि आप बिना डरे इस recipe को बनाइए और अपने फैमिली और रिलेटिव के साथ इसको ज़रूर से शेयर करें। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, जो भी मेरे चैनल पर पहली बार आए हों वो सब्सक्राइब किए बिना जाइएगा नहीं, नहीं तो चैनल ढूंढने में बहुत ज़्यादा परेशानी आती है, दिक्कत आती है, फिर चैनल ढूंढते रहिए, फिर परेशानी कौन हल करेगा। इससे अच्छा है कि आप पहले से ही चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए और मेरी इस प्यारी सी फैमिली का हिस्सा बन जाइए। और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप और फेसबुक में मेरी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि फ्रेंड्स भी आपका मज़ा ले सके। Thank you for watching.